Hey what's up guys this is me लवजीत अरूरा सबसे पहले तो आप सब बच्चों का प्यार भरा स्वागत है हमारे इस प्यारे से आपके इस प्यारे से चानल के उपर तो बच्चा चलिए क्लास को शुरू करेंगे और शुरू करने से पहले चलिए आपको बता देते हैं कुछ मेरे बारे में जैसे आपको पता तो चले गया होगा माई नेम इस लवची तरोरा और मैं अनकैडमी पर एक प्लस और वेरिफाइड एजुकेटर हूँ बिल्कुल अगर आप क्लास 11 और 12 में CSIP के बच्चे हैं अगर आपके पास में अजे सब्जेक्ट है तो आप बिल्कुल सही प्रोफाइल को विजिट करें क्योंकि मैं CSIP ही पढ़ाती हूँ तो बच्चा आप लोग रोज 10 बजे मेरी लाइव क्लास को ज़रूर जॉइन कर सकते हैं जो की होती है completely free but अगर आप free classes के बाद में चाहते हैं कि ma'am एक passionate way के अंतर हमारा course है जिसको आप complete कराईए तो बिल्कुल हम आपको यहां पर कहेंगे कि आप complete कर सकते हो अपना पूरा का पूरा course plus के साथ में या फिर Iconic के साथ में Iconic जिसमें आपको एक personal attention है जो यहां पर दिया जाता है थोड़ा सा उपर का level होता है Iconic का and plus यह Iconic इनके लिए आपको subscription है जो लेना पड़ता है आप subscription आपके नाम से बच्चे सोस्ते भाई बहुत ही पैसे ले लेंगे इतने जादा expensive है अरे भाई आप सुनी सुना ही बातों पर क्यों यकीन कर रहें एक बार आप subscription के page पर जाएए तो सही आप वहां पर price तो देखिए आप खुद देखोगे कि भाई इतनी face तो मेरी एक subject की और यहां पर मुझे sorry subject मिल रहें इतनी piece में right और उसे भी अच्छी चीज कि आप जब subscription के page पर जाएंगे तो आप LA live या फिर लवजीत अरोरा बिना space के दोनों में से किसी को भी अगर आप enter करेंगे तो आपको पूरा पूरा 10% का discount है जो यहां पर मिल जाएगा उससे ब मेरे बारे में and अब आप थम्नेल देख कर के आये थे कि माम हमें यहां पर बताने वाली है प्रोग्राम कि यूजर एंटर करने वाला है एक नमबर उस नमबर के basis पर हम यह बताने वाले कि उसमें negative positive या फिर कोई zero एंटर किया है logic है यार है ना चलिए अब हमने यूजर से नमबर को एंटर करा लेना है तो marks की जगह पर let us write their number that will be entered by the user अब क्योंगी की तो condition है so we are just checking here कि भाई यूजर ने जो नमबर एंटर किया है अगर वो zero से बड़ा है तो of course that will be a positive number दुनिया के सारे number जो zero से बड़े होते हैं वो positive ही होते हैं तो हम यहाँ पर positive लिखेंगे अगर user यहाँ पर ऐसा number enter कर देता है कि भाई वो जो number है आपका वो छोटा है zero से in that case you will be print there a negative number right so हम यहाँ पर enter कर देंगे अगर कोई भी number वो number हमारा चेक होगा कि भाई वो zero से बड़ा है तो positive answer आएगा zero से छोटा है तो negative answer आएगा and अगर वो number इन दोनों में से कुछ भी नहीं है तो of course that number will be a zero ठीक है तो yes अब हम enter कराएंगे user से कोई भी number तीनों को हम देख लेते हैं first let us enter their 90 it's a negative cool guys next 90 cool guys and then we are entering here ठीक है तो बिलकुल यह था जो हमने यहाँ पर किया कि भाई user enter करेगा और उस basis पर हम लोग बताने वाले है कि भाई user ने negative positive क्या enter किया है आप लोगों को इक और चीज़ बता दे कि आप लोगों की computer की file है जो चैनल पर already मैंने डाल दी है तो आप फटा फट से जाएंगे अपनी file को complete कर लीचे क्लास 11th computer science की file हां और एक एक प्रोग्राम को explain भी किया है और एक मैने lecture ऐसा डाला है जिसमें दो मिनट में आपकी file complete हो सकती है जाए चैनल विजिट करें और डूंडिए उस video को हां चलिए फिर बाई बाई मिलेंगे आपको अगले lecture के अंदर thank you so much